नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एमएस वर्ड के ऊपर जो है ऑर्गेनाइजेशन यूनिट या वंशावली किस तरह से बनाते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों क्या करेंगे, आप अपना एमएस वर्ड को जो है ओपन कर लेंगे। दोस्तों ये वीडियो मैं जो बना रहा हूँ वो एमएस वर्ड 2016 जो इसका वर्जन है उसके ऊपर बना रहा हूँ। आपके पास यदि 10 है, 13 है, 18 है तो उसमें जो इंटरफेस है वो थोड़ा डिफरेंट हो सकता है, लेकिन जो टूल्स के नाम हैं वो जो है सब में सेम रहेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आप क्या करेंगे, इंसर्ट पे जाएंगे। जैसे आप इमेज में यहाँ पे देख सकते हैं, इंसर्ट पे आप गए और आपको यहाँ पे क्लिक करना है स्मार्ट आर्ट के ऊपर। स्मार्ट आर्ट के ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो ऑप्शन आएगा, जो आपके सामने जो डायलॉग बॉक्स आएगा, उसमें बहुत तरह के जो है स्मार्ट आर्ट ग्राफिक्स आ जाएंगे। तो वहाँ पे आपको जो है हायरार्की सेलेक्ट करना है और हायरार्की जब आप सेलेक्ट करते हैं तो वहाँ पे बहुत तरह के हायरार्की आ जाते हैं। तो आपको किस तरह से बनाना है या आप कोई सा भी सिलेक्ट करके बाद में इसको जो है चेंज कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक हायरार्की, क्योंकि मुझे एक Organization Chart यहाँ पे बनाना है वर्ड के ऊपर, एक्सेल में किस तरह बनाना है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, ऑलरेडी उस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, वहाँ पे जाके आप उसे देख सकते हैं। मेथड दोनों में एक ही है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस पर क्लिक कर देंगे, इसको सेलेक्ट कर देंगे और यहाँ से हम ओके दबा देंगे। ओके दबाने के बाद दोस्तों इस तरह से आपका यहाँ पे आ जाएगा। मैंने एक ऑलरेडी नीचे बनाया हुआ है तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ठीक है, ये आपका इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा। अब क्या करना है दोस्तों, आपको यहाँ पे सबसे पहले कुछ लिखना है। लिखने के लिए जैसे क्या करेंगे, ये इसके ऊपर इस तरह से क्लिक करेंगे और सो टेक्स्ट पैनल आप कर देंगे। तो आप यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये पहला वाला है और ये आपको एडिट करना है। तो यहाँ आप यहाँ से करेंगे तो यहाँ पे कि जो आपका ऑर्गेनाइजेशन में टॉप पे है, यानी कि जो सबसे बड़े ओहदे पे है, या आप वंशावली बना रहे हैं तो जो सबसे ऊपर है, जो आपकी पहली पीढ़ी है, उससे आप शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं एक छोटी सी कंपनी का यहाँ पे Organization Chart बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे सीईओ से शुरू करूँगा। सबसे ऊपर जो है सीईओ है और सीईओ के अंडर दोस्तों हम क्या करेंगे कि डायरेक्टर बनाएंगे। डायरेक्टर हमने एडमिन बना दिया, ठीक है दोस्तों। फिर आप एंटर मारेंगे, एक और नया यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पे हम लेंगे डायरेक्टर फाइनेंस, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आप फिर एंटर मारेंगे, फिर लेंगे यहाँ पे डायरेक्टर आईटी, ठीक है दोस्तों। फिर आपने यहाँ पे एंटर मारा और आपने यहाँ पे डायरेक्टर लिया एचआर, ठीक है, तो ये हमारे यहाँ पे आ चुके हैं। बाकी आप जो है इस तरह से बैक स्पेस करेंगे और सबको डिलीट कर देंगे। इस तरह से मैंने यहाँ पे सारे डिलीट कर दिए। अब आप इस चार्ट को देखेंगे तो इस तरह से आएगा, सीईओ, सीईओ के अंडर सारे डिपार्टमेंट के जो है डायरेक्टर यहाँ पे आगे। अब हम दोस्तों इस डायरेक्टर के अंदर हमें जो है, मान लीजिए जो आपका एचआर डिपार्टमेंट है उसके जो डायरेक्टर है, डायरेक्टर के अंदर जो आएंगे वो आएगा एक असिस्टेंट डायरेक्टर। तो आपने एंटर मारा तो जो आपका न्यू टैब है वो नीचे आ गया और आपने यहाँ पे क्या करना है, टैब मार देना है। आपने टैब मारा तो ये एचआर डायरेक्टर की जो डायरेक्टरी है, डायरेक्टरी के अंदर चला गया और यहाँ पे हमने लिख दिया है असिस्टेंट डायरेक्टर एचआर। ठीक है, ये आ गया। अब हमें असिस्टेंट डायरेक्टर एचआर के अंदर जो है हमें जो है सीनियर मैनेजर डालना है एक। तो हम फिर इसके नीचे आ गए और हमें यहाँ पे जो है टैब बटन दबा देना है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे सीनियर, सीनियर मैनेजर। अब सीनियर मैनेजर के अंदर हम दो मैनेजर डालेंगे। तो हमने यहाँ पे एंटर मारा और टैब मार दिया, तो हम क्या हो गए, सीनियर मैनेजर के अंदर आ गए। यहाँ पे हमने लिखा मैनेजर वन और मैनेजर टू। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये बन गए। अब आपको इस मैनेजर वन और मैनेजर टू आपके यहाँ पे आ गए। मैनेजर वन के अंदर फिर आपने टैब मारा, एग्जीक्यूटिव आ गया, एग्जीक्यूटिव वन आ गया और फिर एग्जीक्यूटिव टू। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हमारी जो, जो है हायरार्की वो बन गई। अब दोस्तों क्या होता है कि कई बार हमें ऑर्गेनाइजेशन में जो है फ़ोटोज़ भी लगानी होती है, तो हम क्या करेंगे, इसी के, इसी के बॉर्डर पे यदि आप इस पर इस तरह से राइट क्लिक कर देते हैं तो आपको यहाँ पे जो है चेंज लेआउट आता है। तो चेंज लेआउट में जैसे ही आप ऐसे क्लिक करेंगे तो इस तरह के यहाँ पे आपको लेआउट आ जाएंगे। तो हायरार्की में आप जाएंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे ये वाला पिक्चर organization chart आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे जैसे आप इसे बड़ा कर देते हैं, मैं इसे थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ, तो यहाँ पे पिक्चर लगाने का आ जाता है। आप सीईओ पे क्लिक करेंगे, आप अपने सिस्टम में ब्राउज करेंगे जहाँ आपने उसने फाइल रखी हुई है, आप इसको लगा देंगे तो ये आपकी सीईओ की यहाँ पे फ़ोटो आ गई। चाहे तो आप सीईओ के अंडर उसका नाम भी यहाँ पे लिख सकते हैं। यहाँ पे आप एंटर मारेंगे तो उसका नाम यहाँ पे लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये सीईओ उसकी पोस्ट होगी और उसका यहाँ पे नाम आ गया। इसी तरह से आप औरों को भी एडिट कर सकते हैं। जो organization chart है वो किस तरह से एम एस वर्ड के ऊपर बनाते हैं तो वो ही मैंने यहाँ पे आपको इस वीडियो में, दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल में नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह के वीडियोज़ और अपडेट आपको आगे भी मिलते रहे। धन्यवाद, जय हिंद।